Hi guys, welcome back to another video. आज की वीडियो में हम कक्षा ग्यारहवीं accountancy का एक theory chapter provision and reserve अगले पांच मिनट में समाप्त करने जा रहे हैं। अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए तो टेंशन ना को मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक है। बट उससे पहले अपनी कुर्सी की पेटी टाइट कर लो, क्योंकि अगले पांच मिनट में PROVISION RESERVE की गाड़ी आपका स्टेशन छोड़ने जा रही है। चलिए शुरू करते हैं। PROVISION AND RESERVE का ये चैप्टर बना है आपके पुराने चैप्टर से। आपको याद है जब आप कक्षा ग्यारहवीं में आए थे तो चैप्टर नंबर तीन आपने पढ़ा था जिसका नाम था अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स, और बहुत सारे प्रिंसिपल्स के बीच में एक ऐसा छोटा सा प्रिंसिपल था जो आपने नजरअंदाज कर दिया था, उसका नाम था गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल या गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। यह कहता है कि बिजनेस की लाइफ अनलिमिटेड होती है, यानी हमारा धंधा हमारी जिंदगी की तरह बहुत लंबा चलने वाला है। अब आप जब जिंदगी की बात करते हो तो अगर आज आपने एक गस्सा मीठा खाया ना, तो वो हो सकता है वो आपको आज दुख दे और हो सकता है यही मीठा आपको भविष्य में दुख दे। उसी प्रकार से आपके बिजनेस के अंदर भी यही कॉन्सेप्ट चलता है। हम जो करंट ईयर के अंदर नेट प्रॉफिट निकालते हैं उसके अंदर हमें इस साल की कंटिजेंसी साथ साथ में भविष्य में होने वाली कंटिजेंसीज का भी ध्यान रखना पड़ता है, और इसी कॉन्सेप्ट से PROVISION AND RESERVE का जन्म होता है। शुरुआत करते हैं प्रोविजन से। देखो, सादा भाषा में प्रोविजन का मतलब है कि मुझे अंदाजा है कि भविष्य में मुझे लॉस हो सकता है इस पर्टिकुलर काम से, तो मैं अभी से थोड़ा सा पैसा साइड में निकाल के रख देता हूं ताकि अगर मुझे भविष्य में लॉस हुआ तो मुझे धक्का ना लगे, मैं वहां से पैसा उठा लूं और मैं बोलूं हाँ, मुझे तो पता ही था कि लॉस होने वाला है। यानी प्रोविजन का मतलब होता है the estimated amount set aside to meet uncertain loss और एक्सपेंस इन फ्यूचर। अब ये ओवर द टाइम आपको समझ में आता है। जैसे अगर आप किसी प्रिंटिंग की दुकान पे गए हो तो वहां एक छोटा सा पर्चा लगा होता है जिस पर लिखा होता है कि अप्रोक्सीमेट तीन परसेंट वेस्टेज में जाएगा। ये प्रोविजन है, ये कोई एक्चुअल वैल्यू नहीं होती है, ये एक एस्टिमेटेड वैल्यू होती है कि भाई मेरे अंदाजे से इतना लॉस हो सकता है। एक्चुअल लॉस इससे ज्यादा भी हो सकता है, इससे कम भी हो सकता है। अब प्रोविजन के कुछ एग्जांपल बोले तो provision for depreciation, provision for tax, provision for bad and doubtful debts. अब जो ये प्रोविजन है ये बनाते क्यों है, इसके पीछे एक और प्रिंसिपल का लॉजिक है। वो प्रिंसिपल है प्रूडेंस प्रिंसिपल या फिर कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल। अगर आपको याद हो तो वो कहता है कि भविष्य में होने वाले किसी भी प्रॉफिट को हम नहीं देखेंगे, बट अगर कोई लॉस हो रहा है या हो सकता है तो हम उसको अभी लिख देंगे। तो प्रोविजन एक तरीके से लॉस का ही क्राइटेरिया है, तो इसको हम हंड्रेड एंड टेन परसेंट लिखते हैं। अब ये एक लॉस है तो ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, मतलब देना का देना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए। ये पी एंड एल के अंदर शो किया जाता है, अगर आप कंपनी चला रहे हैं तो statement of P and L के अंदर रिफ्लेक्ट किया जाता है। अब प्रोविजन के बाद दूसरी चीज की बात आती है जिसको हम कहते हैं रिजर्व। रिजर्व इससे थोड़ा सा अलग है। रिजर्व का मतलब होता है कि हमें अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है और हम उस प्रॉफिट में से थोड़ा सा हिस्सा निकाल के रख रहे हैं ताकि हम भविष्य में बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए या फिर किसी और काम के लिए इस पैसे का इस्तेमाल कर सके। यानी the amount set aside out of profit to strengthen, ताकत देने के लिए हमारे फाइनेंशियल पोजीशन को। ध्यान रखें ये हम अपनी इच्छा से निकालते हैं तो ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट नहीं है, मतलब हम तभी निकालेंगे जब हमारे पास पैसा होगा। लॉस की कंडीशन में हम रिजर्व नहीं निकालेंगे, तो ये एप्रोप्रिएशन अगेंस्ट प्रॉफिट है। ये किसी भी प्रकार के डेप्रिसिएशन को देने के लिए नहीं निकाला जाता है, ये भविष्य में होने वाली या हो सकने वाली पॉसिबिलिटीज को समझाने के लिए या ध्यान में रखते हुए निकाला जाता है। कुछ एग्जाम्पल बोले तो जनरल रिजर्व हो गया, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व हो गया, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व हो गया। ये सारे पी एंड एल में नहीं आ रहे हैं, ये बैलेंस शीट के अंदर दिखा दिए जाते हैं। ये हमने पैसा साइड में रख दिया है ताकि हम इसका इस्तेमाल करें जरूरत पड़ने में। अब रिजर्व के साथ एक शब्द आता है जिसको हम बोलते हैं रिजर्व फंड। दोनों में ज्यादा फर्क नहीं है। देखो रिजर्व का मतलब है कि हमने पैसा साइड में रख दिया, रिजर्व फंड का मतलब वो पैसा हमने साइड में रख के कहीं बाहर अदर सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर दिया, तो वो अमाउंट जो हमने इन्वेस्ट कर दिया है उसको हम बोलते हैं रिजर्व का फंड। अब रिजर्व ये बनाए क्यों जाते हैं, what is the importance of reserve? देखो रिजर्व बनाने के लिए सबसे ज्यादा जो फायदा है हमारी कंपनी के लिए, हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, वो है कि ये एक्सपेंशन में मदद करता है। आपके पास रिजर्व में तो अपने 10 लाख रुपए रख रखे हैं कि यार बहन की शादी के लिए काम आएंगे, तो जब एक्चुअल शादी होगी तब लगा दो उसमें, ठीक है। एक्सपेंशन में मदद करता है, आपको मुसीबत के समय में काम आता है। आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है अलग-अलग जगह, मैंने गोल्ड में इन्वेस्टमेंट कर रखा है, शेयर में इन्वेस्टमेंट कर रखा है, तो जब मुझे जरूरत पड़ेगी तो मैं क्या करूंगा, वहां से पैसा विड्रॉ कर लूंगा। ये हमारी फाइनेंशियल पोजीशन को सुधारता है, एक बैकएंड पर सपोर्ट रहता है, भविष्य में होने वाली अनसर्टेनिटी को पॉजिटिवली हैंडल करने में मदद करता है और साथ-साथ में जितनी भी हमारी लीगल रिक्वायरमेंट है उनको भी पूरा करता है। जैसे कुछ रिजर्व होते हैं जो लीगली आपको बनाना जरूरी है, ये अगली क्लास में आप पढ़ोगे एग्जाम्पल के रूप में डीआरआर, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व, ये लीगली आपको बनाना पड़ता है, ये income tax law companies act 2013 के तहत बताया गया। पर वो क्या है ये आपको जानने की जरूरत नहीं है, ये आप अपनी अगली कक्षा के अंदर समझ लेंगे। बात करते हैं रिजर्व कितने प्रकार के होते हैं। देखो बेसिकली रिजर्व दो प्रकार के होते हैं, एक होता है रेवेन्यू रिजर्व, एक होता है कैपिटल रिजर्व। रेवेन्यू रिजर्व मतलब हमारे जो बेसिक जो धंधा चल रहा है उसमें से जो प्रॉफिट निकला उसमें से हमने रिजर्व बनाया, यानी it has been set aside out of revenue profit. ये किसी भी काम के लिए इस्तेमाल हो सकता है। बेसिकली डिविडेंड बांटने के लिए भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब प्रॉफिट बांटने के लिए भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी दो प्रकार के होते हैं, जनरल और स्पेसिफिक। जनरल मतलब बस पैसा साइड में रख रखा है हमने, जब भी जरूरत पड़ेगी इस्तेमाल कर ली। स्पेसिफिक मतलब कि मैंने किसी काम के लिए पैसा रखा हुआ है, जैसे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। तो हमारे यहाँ जो वर्कमैन काम कर रहे हैं उनको कंपनसेशन में कभी कमी पड़ गई, ज्यादा जरूरत पड़ गई तो हम वहां से पैसा निकाल देंगे। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड, हमको हमारा जो इन्वेस्टमेंट है उसकी वैल्यू ऊपर नीचे हो रही है तो हम वहां से रिजर्व में से पैसा निकाल कर दे देंगे। तो ये स्पेसिफिक रिजर्व हो गए किसी एक काम के लिए। दूसरे आते हैं आपके कैपिटल रिजर्व, यानी कि वो पैसा जो कि कैपिटल प्रॉफिट से जनरेट होके आया है, ये डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए नहीं होता, इसका स्पेसिफिक काम होता है। ऐसे टल्ले में नहीं है, बहुत काम का पैसा इसको साइड में रखना पड़ता है, ठीक है। ये कैपिटल एक्सपेंडिचर्स या फिर कैपिटल लॉसेस या फिर स्पेसिफिक पर्पस में ही काम आता है। कुछ एग्जाम्पल के रूप में premium on issue of share, share हमने अगर इशू करें तो उसके प्रीमियम पे, ये आप अगले क्लास में पढ़ोगे, नाम समझ लो बस इनके, ठीक है। रिडम्पशन का प्रीमियम, अगर आपने कोई फिक्स्ड एसेट बेचा है तो उस पर जो प्रॉफिट हुआ है वो भी कैपिटल गेन की कैटेगरी के अंदर आ रहा होगा, ठीक है। तो वो सब इसके अंदर आता है। अब जो ये रिजर्व की कैटेगरी है ये एक तरीके से हमारे प्रॉफिट का हिस्सा है। तो जब हम इसको बैलेंस शीट के अंदर रिफ्लेक्ट करते हैं तो जो आपका प्रॉफिट है वो इस रिजर्व के अंदर दिखाया जाता है, रिजर्व की हेडिंग के अंदर प्रॉफिट दिखाया जाता है। मान लो आपके साथ, आपके पास रिजर्व पड़ा था 10 लाख का पुराना, इस साल अगर लॉस हो गया 1 लाख का तो इस साल तो कोई रिजर्व बनेगा नहीं, पर वो जो 1 लाख का लॉस है वो हम रिजर्व की हेडिंग के अंदर ही दिखाएंगे और अब हमारा रिजर्व रह गया है 9 लाख रुपए का, इस तरीके से वो रिफ्लेक्ट किया जाता है, ठीक है। और अगर प्रॉफिट ज्यादा है तो वो उसके अंदर ऐड कर दिया जाता है। इस रिजर्व की गिनती में एक ऐसा रिजर्व आता है जो चुपचाप बनाया जाता है, सादा भाषा में बोले तो एक धोखा करा जाता है। धोखे का मतलब क्या है कि Accounts वाले जो बंदे होते हैं ना वो अपनी वैल्यूज को थोड़ा ऊपर नीचे करते हैं ताकि वो थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा निकाल सके। सोचो कि आपके पास 10 लाख रुपए पड़े हैं, आपने 1 लाख रुपए का डेप्रिसिएशन दिखाया, वो 1 लाख रुपए कहीं गए थोड़ा ना है, आपके पास अभी भी 10 लाख रुपए पड़े, पर आपकी किताबें बता रही हैं कि 10 लाख में से 1 लाख का डेप्रिसिएशन चला गया। एक्चुअल में डेप्रिसिएशन किसी को देना नहीं होता। तो ये कुछ टैक्टिक्स होते हैं जिसके थ्रू हम कुछ सीक्रेट रिजर्व्स बना सकते हैं। सीक्रेट रिजर्व का मतलब ऐसे रिजर्व जो बेसिकली बैलेंस शीट में कहीं नहीं दिख रहे हैं पर आपके पास वो फंड की अवेलेबिलिटी करा रहे हैं। कैसे कर सकते हैं आप? एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन लगा दो तो आपकी किताबों में से पैसा गायब हो गया, आपकी जेब में पैसा एक्चुअल में पड़ा हुआ है। आपने अपनी गुडविल को कम ना आका है, गुडविल ज्यादा है आप लोगों की, ठीक है। आपने क्या कहते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर को पी एंड एल में डाल दिया, कैपिटल का जितना भी एक्सपेंडिचर पी एंड एल में नहीं आता, बैलेंस शीट से एडजस्ट हो जाता है, ठीक है। कोई एक्स्ट्रा प्रोविजन के नाम से आपने बना दिया कि भैया ये प्रोविजन है बस ऐसे लिख दो। अब इन सबसे एक्चुअल में होता क्या, कंपनी क्यों करती है ऐसा? तो इसके फायदे क्या है? इसका सबसे पहला फायदा है कि आपके पास थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा होगा तो आपकी working capital day to day जो आपको पैसा चाहिए उसकी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। साथ साथ में अगर कोई नुकसान हुआ तो उस समय आप इस्तेमाल कर सकते हो। और अनएक्सपेक्टेड लॉस, मतलब आपने कहीं ऐसा इच्छा करके पैसा डाल दिया और वहां डूब गया, तो किसी को बताए बिना आप वहां से रिकवरी कर दोगे कि अरे नहीं नहीं हमारा पैसा कहां डूबा, हमारे पास तो पैसा पड़ा हुआ। इसके नुकसान क्या है? अगर आप ऐसा करते हो तो सबसे पहला नुकसान ये है कि भाई आप फेयर काम नहीं कर रहे हो, ये चीटिंग की तरह ही माना जाएगा, ठीक है। तो ये एक मिसलीडिंग बैलेंस शीट आपको देता है जो पकड़ में आ जाती है ना, और ये रिजर्व कहां से आ गया, ये तो इसका था ही नहीं, बायजूस का भी केस हुआ था, ठीक है। तो मिसलीडिंग बैलेंस शीट की तरह ये ट्रीट किया जा सकता है। ये एक तरीके से धोखा है हमारे शेयर होल्डर्स के लिए, जिनको प्रॉफिट मिलना है, आपने उनको प्रॉफिट नहीं दिया, डेप्रिसिएशन ज्यादा चार्ज कर दिया, वो तो बेचारे मुंह ताकते मुंह धो के बैठे रहे, बोले हमको तो मिलेगा, पर उनको कुछ मिला ही नहीं। वो साथ साथ में ये वैल्यू ऑफ शेयर को भी रिड्यूस कर देता है, क्योंकि जब पता चलता है कि भाई आपको प्रॉफिट नहीं हुआ है तो आपके शेयर की वैल्यू स्टॉक मार्केट में गिर जाती है। ठीक है जी, तो बालको ये आपका चैप्टर पूरी तरीके से समाप्त हो गया। I hope आपको समझ में आया हो, कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो जरूर बताएं। चलो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के साथ, और इसके साथ साथ बाकी सभी चैप्टर्स को भी हमने समझाया हुआ है, stats, micro accounts and business, ये सारी की सारी चीजें हमने करवा रखी है। डिस्क्रिप्शन में सबका लिंक है, जाके चेक करें और नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के साथ। Till then keep on watching.